नमस्कार दोस्तों, Reo Ranjan Tech में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में बताऊंगा प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना के बारे में। अगर आप प्रधान मंत्री कौशल विकास केंद्र खोलना चाहते हैं तो सरकार आपको 23 अक्टूबर तक यह मौका दे रही है। आप अप्लाई करके आप अपने इलाके में कौशल विकास केंद्र खोल सकते हैं। इससे आपको अच्छी इनकम हो जाएगी और साथ ही केंद्र के स्किल इंडिया का हिस्सा बन सकते हैं। आप इंडिविजुअल या एनजीओ के किसी एजेंसी के तौर पर भी आवेदन कर सकते हैं। तो जानते हैं यह पूरी स्कीम क्या है। अगर आप कौशल विकास केंद्र खोलना चाहते हैं तो आप कैसे अप्लाई करेंगे, साथ ही स्कीम के बारे में भी जानेंगे। आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। अगर आपने अभी तक Reo Ranjan Tech चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस Reo Ranjan Tech चैनल को सब्सक्राइब कर दें। ठीक है फ्रेंड्स, यह स्कीम क्या है? प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना के तहत सरकार अलग-अलग ट्रेनिंग मॉडल पर काम कर रही है। हर एरिया में ट्रेनिंग सेंटर देने के लिए National skills development corporation NCDC के द्वारा देश के हर जिले में मॉडल ट्रेनिंग सेंटर खोले जाएंगे। सरकार से लोन लेकर भी ट्रेनिंग सेंटर खोल सकते हैं। सरकार इसके लिए 75% लोन दे रही है। अगर आप ट्रेनिंग सेंटर खोलना चाहते हैं तो स्टूडेंट के हिसाब से ट्रेनिंग सेंटर के लिए जगह का इंतजाम करना होगा। एक स्टूडेंट के लिए औसतन 10 वर्ग फुट जगह का इंतजाम करना होगा। इसके हिसाब से आप जगह का इंतजाम कर सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए, इससे अधिक जानकारी के लिए फ्रेंड्स आप इस, इस वेबसाइट पे आ सकते हैं, W W dot P M K V Y official dot O R G. आप देख सकते हैं फ्रेंड्स इस वेबसाइट को, आप देख लीजिए। यहाँ पे आपको सारे गाइडलाइन आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर क्या, किस तरह से क्या क्या इसका प्रोसेस है। और फ्रेंड्स यहाँ पर आपको इसका नंबर भी मिल जाएगा। फ्रेंड्स इस नंबर पे आप बात करके भी सारे जानकारी हासिल कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, PMKVY प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना। आप इस वेबसाइट को देख लीजिए, इसका लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। देख लीजिए फ्रेंड्स, इस तरह की ये वेबसाइट है। आपको इसी वेबसाइट पे आपको आना है, यहाँ से सारी जानकारी मिल जाएगी। फ्रेंड्स आपको ये सब सारी गाइडलाइंस यहाँ पर दिए हुए हैं, आपको सिर्फ इस गाइडलाइंस को डाउनलोड करना है और आपको पढ़ना है। आप इस तरह से प्रधान मंत्री कौशल विकास योजना के, के बारे में सारी जानकारी हासिल कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए। अगर आपने अभी तक Reo Ranjan Tech चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस Reo Ranjan Tech चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद।